हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. तो Mains Crash Course में आज हम economy का क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन आप अपने सामने यहाँ पर देख सकते हैं, बात हो रही है k shape recovery के बारे में। तो कैसे ऐसे क्वेश्चंस को अप्रोच करना है, कैसे इन क्वेश्चंस को देखते ही आपको स्ट्रक्चर माइंड में तैयार करना है, तो उन सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। बट शुरुआत करने से पहले एक छोटी सी पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन कि हमारा स्पेशल प्रायोरिटी ग्रुप यहाँ पर मेंस 2022 के लिए शुरुआत की गई है, जिसमें मेंटरशिप आपको सिलेक्टेड कैंडिडेट्स द्वारा यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। टेस्ट यहाँ पर रखे गए हैं, sectional as well as full length test, साथ के साथ क्वेश्चन आंसर्स के फॉर्मेट में मोर देन 300 प्लस टॉपिक्स यहाँ पर कवर किए जाएंगे। डेडिकेटेड Telegram Group रहेगा और डेली बेसिस पर 5 क्वेश्चन यहाँ पर कवर किए जाएंगे। तो बेसिक्स इन्फॉर्मेशन है, इस कोर्स से रिलेटेड डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए कोर्स में एनरोल होना, ताकि आप अपनी मेंस की प्रिपरेशन को यहाँ पर स्ट्रेंथन कर सकें। अब बैक टू द क्वेश्चन जाते हैं। बात जो यहाँ पर की जा रही है k shape recovery के बारे में। तो बेसिकली जब भी ऐसे क्वेश्चंस आप देखें तो जो एक मेरी पर्सनल अप्रोच भी यहाँ पर रहती है कि मैं कोशिश करता हूं कीवर्ड्स को आइडेंटिफाई करना, तो वही मेरा पहला टारगेट भी रहेगा यहाँ पर। सबसे पहले हम क्या करेंगे, कीवर्ड्स आइडेंटिफाई करेंगे, जिसके आधार पर आप अपना क्वेश्चन वहां पर स्ट्रक्चराइज कर सकते हैं। सबसे पहला कीवर्ड आपका यहाँ पर k shape recovery का आ गया, ठीक है जी। ये आपका पहला कीवर्ड है कि इंडिया यहाँ पर विटनेस कर रहा है k shape recovery. अब आपसे पूछ रहे हैं क्या उसके इकोनॉमिक और सोशल रैमिफिकेशंस होंगे, इलेबोरेट कीजिए। 10 नंबर का क्वेश्चन है, 150 वर्ड लिमिट आपकी यहाँ पर रहेगी और उसी के आधार पर आप कह सकते हैं कि हाँ जी मेरे को 160 तक में इस क्वेश्चन को समराइज करना है। बट हमारा ऑब्जेक्टिव यहाँ पर क्या रहेगा कि आपको कंटेंट यहाँ पर प्रोवाइड किया जा सके, कैसे आप कंटेंट को कम से कम शब्दों में वहां पर लिखें उसके बारे में हम यहाँ पर बात कर सकें। तो पहला कीवर्ड हमारा आ गया k shape recovery का। दूसरा कीवर्ड यहाँ पर इकोनॉमिक रैमिफिकेशंस, ठीक है जी, या फिर इकोनॉमिक इंपैक्ट। थर्ड क्या आ जाएगा हमारा यहां पर, सोशल इंपैक्ट। तो ये हमारे कीवर्ड्स हैं और इसी के आधार पर यहां पर हमारा स्ट्रक्चर भी तैयार हो जाएगा। सबसे पहले हम k shape recovery के बारे में बात करेंगे, फिर इकोनॉमिक इंपैक्ट के बारे में बात करेंगे, सोशल इंपैक्ट के बारे में बात करेंगे। फिर जब आपने कुछ कुछ इश्यूज वहां पर आइडेंटिफाई कर लिए हैं तो आप कंक्लूजन यहां पर करेंगे, साथ के साथ कुछ मेजर्स वहां पर मेंशन करते हुए कि हाँ जी इस तरीके से हम इन इश्यूज को वहां पर रिजॉल्व आउट कर सकते हैं। तो वही अप्रोच यहां पर भी रहेगी। तो शुरुआत करते हैं, इस आंसर को देखते हैं किस तरीके से अप्रोच किया जा सकता है। तो सबसे पहले जो हमने बात की k shape recovery के बारे में आप बात करेंगे, सबसे पहला जो हमारा स्टेप है और जो कि इस क्वेश्चन की इंट्रोडक्शन भी यहां पर रहेगी। आप डेफिनेटली यहां पर मेंशन कर सकते हैं कि पेंडेमिक का जो असर यहां पर देखा गया है, अनइवन इंपैक्ट रहा है on different socio economic groups, कि ऐसा नहीं है कि गरीब और अमीर पर एक तरीके से यहां पर असर पड़ रहा है कि गरीब का भी नुकसान हुआ अमीर का भी नुकसान हुआ। जी नहीं, यहां पर अमीर और अमीर हुआ है, गरीब और ज्यादा यहां पर गरीब हुआ है। उसी के हिसाब से, इस नैरेटिव के हिसाब से हम कह सकते हैं कि जो रिकवरी अभी हम विटनेस कर रहे हैं वो आपकी के शेप है। अब यहां पर जो क्वेश्चन में आपसे बात रखी गई है, इस चीज का थोड़ा ध्यान रखिएगा कि डायरेक्टली एग्जामिनर ने कहा है कि इंडिया k shape recovery witness कर, आपसे पूछ नहीं रहे हैं कि whether it is a K shape और whether it is a V shape. 2021 का जो आपका पेपर था तो उस दौरान वहां पर v shape recovery के बारे में बात की गई थी, क्योंकि 2020-21 का जो आपका इकोनॉमिक सर्वे था उसमें उस तरीके से वहां पर पॉइंट्स मेंशन किए गए थे कि हम v shape recovery यहां विटनेस कर रहे हैं। 2021 बाईस का जो आपका सर्वे यहाँ पर सामने आया है उसमें यहाँ पर k shape recovery की बात की गई है। तो डायरेक्टली यहाँ पर आपसे बात रख दी जा चुकी है कि k shape recovery witness कर रहा है। आपको यहाँ पर पॉइंट्स नहीं देने, आपको यहाँ पर आ, कुछ डेटा या पॉइंट्स यहाँ पर नहीं कोट करने जिसके आधार पर आप प्रूव कर सकें कि जी हाँ ये k shape recovery है। ठीक है जी, सबसे पहला ऑब्जेक्टिव यहाँ पर क्या रहेगा कि k shape recovery के बारे में आप बात कीजिए। आपने मेंशन कर दिया कि अनइवन इंपैक्ट यहाँ पर विटनेस किया गया है on the different socio economic groups, और उसे जस्टिफाई करने के लिए आप ऐसी कोई रिपोर्ट वहाँ पर मेंशन कर दीजिए जो लेटेस्ट राउंड हुआ यहाँ पर आईस 360 सर्वे 2021 का, जो कि यहाँ पर प्राइस जो कि people's research on India's consumer economy, जो ये आपका थिंक टैंक है, मुंबई बेस्ड जो थिंक टैंक है, इनके द्वारा जो पॉइंट आउट किया गया है कि यहाँ k shape recovery की इमरजेंस आ चुकी है, कि उस तरीके से हम रिकवरी k shape recovery यहाँ विटनेस कर रहे हैं। तो I hope, वैसे तो आपने प्रीलिम्स क्रैक किया तो मेरे को तो पूरी उम्मीद है आपसे कि आपको वी शेप और के शेप के बीच में डिफरेंस पता होगा, बट एक थोड़ा सा रिवीजन, क्विक रिवीजन यहाँ पर कर लेते हैं कि v shape recovery में यहाँ पर क्या चीज विटनेस की गई कि पेंडेमिक आया इस दौरान, उसके बाद हमने कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पर विटनेस की, नंबर ऑफ लॉकडाउन यहाँ पर लगे जिसके चलते आपकी हम ग्रोथ नहीं हो पाई, economy यहाँ पर रिवाइव नहीं कर पाई, आपकी recession में चलेगी। बट फिर इस दौरान यहाँ पर रेगुलेटर्स और सरकार द्वारा नंबर ऑफ एफर्ट्स यहाँ पर लिए गए और economy को रिवाइव करने की कोशिश की गई। तो पहले क्या बात रखी गई थी, एक साल पहले यहाँ पर इकोनॉमिक सर्वे क्या कह रहा था कि जी हाँ, अगर हम देखें तो एक तरीके से आपके सारे सेक्टर्स यहाँ पर दोबारा से ग्रो कर रहे हैं, उस रिवाइव हो रहे हैं, तो हम इसे एक तरीके की v shape recovery यहाँ पर कहेंगे। बट अब यहाँ पर हमारे सामने क्या बात सामने आई है कि ये अब आपकी v shape recovery तो नहीं है कि आपके कुछ ही सेक्टर्स हैं यहाँ पर जो कि रिवाइव कर रहे हैं, प्री पेंडेमिक लेवल्स को पार कर चुके हैं, बट कुछ सेक्टर ऐसे भी हैं जो कि अभी भी उस तरीके की वहां पर रिकवरी विटनेस नहीं कर पाए हैं। ट्रैवल उनमें से एक ऐसा सेक्टर हो गया। तो ये बेसिक सा डिफरेंस है आपके के शेप और v shape recovery में कि कुछ सेक्टर्स तो आपके यहाँ पर ग्रो कर गए, बट कुछ सेक्टर्स का अभी भी यहाँ पर डाउनफॉल चल रहा है। तो वही चीज़ आप मेंशन करते हुए, रिपोर्ट को मेंशन करते हुए आप ये चीज़ कह देंगे कि हाँ जी यहाँ पर k shape recovery है। फिर इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए कि आप k shape recovery को थोड़ा डिफाइन भी कर दें कि k shape recovery किस तरीके की है। जब भी आपका recession या स्लो डाउन वहां पर आएगा तो जो डिफरेंट पार्ट्स रहेंगे economy के वो डिफरेंट रेट्स, डिफरेंट टाइम्स और डिफरेंट मैग्नीट्यूड्स में वहां पर रिकवर करेंगे। तो this is in contrast to even जो आपकी यूनिफॉर्म रिकवरी जो कि v shape recovery होती है उससे बिल्कुल ही डिफरेंट रहेगा, उसके बिल्कुल ही ऑपोजिट यहां पर रहेगा across the sectors, industries and group of people. और वही चीज आप एक छोटा सा पिक्चर वहां पर ड्रॉ करके, इस तरीके का डायग्राम वहां पर ड्रॉ करके कि प्री पेंडेमिक लेवल पे हम ऐसे ग्रोथ यहाँ पर चल रही थी, recession वहां पर आया, आपकी कॉन्ट्रैक्ट कर गई, उस हिसाब से फिर कुछ सेक्टर्स यहाँ पर ग्रो कर गए, कुछ सेक्टर्स यहाँ पर ग्रो नहीं कर पाए। कौन सेक्टर जो यहाँ पर ग्रो नहीं कर पाए, ट्रैवल हो गया, एंटरटेनमेंट हो गया, हॉस्पिटैलिटी हो गया, फूड सर्विसेज हो गया, क्योंकि मोर और लेस जितने भी सेक्टर्स हैं ह्यूमन कॉन्टैक्ट बेस्ड हैं कि अगर आपको ट्रैवल करना है तो डेफिनेटली आपको उस तरीके से फिजिकली किसी प्लेस पे वहां पर जाना पड़ेगा। हो सकता है कुछ समय में वर्चुअल रियलिटी के थ्रू आप किसी प्लेस पर जाकर ट्रैवल कर सकते हैं, बट अभी इस हिसाब से अगर हम देखें रिस्ट्रिक्शंस की वजह से ये जो सेक्टर्स हैं ये अभी भी प्री पेंडेमिक लेवल्स को वहां पर क्रॉस नहीं कर पाए हैं। और ये सेम चीज आपकी इकोनॉमिक सर्वे 21-22 में भी यहाँ पर मेंशन की गई है। ठीक है जी। फिर वहीं जो सेक्टर कुछ कुछ ग्रो कर पाए उनको थोड़ा लेबल कर दीजिए कि टेक्नोलॉजी जो आपके बेस सेक्टर्स थे, ठीक, सॉफ्टवेयर सर्विसेज वाले जो सेक्टर्स थे, डेफिनेटली ऑनलाइन एजुकेशन वाले जो सेक्टर्स थे, इनमें डेफिनेटली इस चीज़ का यहाँ पर फायदा मिला है कि लोग घरों पर चले गए, उनकी एक बाउंड्रीज वहाँ पर लिमिटेड होगी, तो उसके चलते यहाँ पर इंटरनेट का सबसे ज़्यादा यूज़ करते हुए जो सेक्टर्स यहाँ पर ग्रो करे हैं उनको डेफिनेटली यहाँ पर फायदा मिला है। ठीक है जी। तो इस तरीके से हम यहाँ पर k shape recovery की बात करते हुए एक प्रॉपर इंट्रोडक्शन यहाँ पर तैयार कर देंगे। अब आता है हमारा सेकंड कीवर्ड इकोनॉमिक इंपैक्ट्स के बारे में कि रिकवरी, इस तरीके की रिकवरी के इकोनॉमिक इंपैक्ट्स यहाँ पर क्या क्या रहेंगे। कि पहली बात जो सरकार की टैक्सेशन पॉलिसीज हैं, अब सरकार चाहेगी इंडस्ट्रीज दोबारा ग्रो करें तो सरकार जो डायरेक्ट टैक्सेस रहेंगी उन्हें यहाँ पर कम कर देंगे, कॉर्पोरेट टैक्स जैसे आपका हो गया, ठीक है, जिसे यहाँ पर कम कर देगा, बट वहीं जो आपके इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं वो यहाँ पर बढ़ा दिए जाएंगे सरकार द्वारा, ताकि उस तरीके से उनकी अर्निंग्स भी हो सकें। और वही चीज हमने पेंडेमिक के दौरान भी वहां पर विटनेस की थी कि फ्यूल पर जब ग्लोबल क्रूड ऑयल प्राइसेस वहां पर कम हो गए थे, बट स्टिल यहां पर सरकार द्वारा जो उसके ऊपर एक्साइज ड्यूटीज इंपोज की जा रही थी वो ज्यादा ही की जा रही थी और एट पार ही जो पहले का आपका प्राइस था उसी के एट पार वहां पर रखने की कोशिश की जा रही थी ताकि वहां से पैसा अर्न किया जा सके। फिर वहीं इन्फ्लेशन यहां पर बढ़ रही है क्योंकि नंबर ऑफ मेजर्स यहां पर लिए गए हैं, आपकी अकोमोडेटिव स्टांस यहां पर रखा गया है आरबीआई द्वारा, जिसके चलते बहुत सारा पैसा इन्फ्यूज किया गया, सरप्लस लिक्विडिटी यहां पर क्रिएट हो चुकी है, जिसके चलते डिमांड पुल इन्फ्लेशन यहां पर आ गई है। सॉरी मैं थोड़ा ज्यादा रैपिडली इस चीज को कवर कर रहा हूं, बट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस सीक्वेंस को ध्यान में रखिए। हाई इन्फ्लेशन यहां पर आ चुकी है बट इनकम्स वहां पर नहीं बढ़ी हैं। कि आपकी जो मिडिल और जो लोअर मिडिल क्लास है अभी भी इनकम्स उनकी उतनी ही है, बल्कि इन्फ्लेशन यहां पर बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। उसके अलावा क्रेडिट ग्रोथ, कि यहां पर सरकार का तो बहुत ज्यादा दावा यहां पर रहता है कि हाँ जी क्रेडिट ग्रोथ यहां पर हमने बहुत अच्छे तरीके से बढ़ाई है, बट आपके कुछ ही सेक्टर्स में वहां पर बढ़ी है। नॉर्थ ईस्टर्न रीजन स्पेसिफिकली हो गया कि उस एरियाज में आपकी क्रेडिट ग्रोथ वहां पर बहुत बढ़ी है। फिर वहीं जो आपके इंडस्ट्रियलाइज सेक्टर्स हो गए इस तरीके के पंजाब, हरियाणा, यूपी वाले, यहां पर अभी भी जो प्री पेंडेमिक लेवल की जो क्रेडिट ग्रोथ थी उसे हम यहां पर प्रिवेल नहीं कर पाए हैं, उस लेवल पर भी अभी हम यहां पर नहीं पहुंच पाए हैं। फिर आप बता सकते हैं significant variation in the various recovery of the sectors कि किस तरीके से जो आपकी टू व्हीलर सेल्स की जो कि रिप्रेजेंट करती है कि जो लोअर और मिडिल क्लास है उनकी इकोनॉमिक सिचुएशन कैसी है, तो उसकी सेल्स में यहाँ पर डिक्लाइन आया। फिर वहीं आपकी जो प्रीमियम कार्स या जो आपकी प्रीमियम मोटरसाइकिल्स हैं उनकी सेल्स में एज सच यहाँ पर फर्क नहीं पड़ा है, लोग अभी भी उन गाड़ियों को वहां पर खरीद रहे हैं। इंपैक्ट ऑन हाउस होल्ड्स कि वही जो अब जो हम बात कर रहे इतनी देर से कि यहाँ पर आपके कुछ सेक्शंस यहाँ पर ज्यादा पैसे कमा चुके हैं, कुछ सेक्शन नहीं कमा पाए हैं, कि जो आपके रिचेस्ट ऑफ द रिचेस्ट हैं यहाँ पर डेफिनेटली उन्होंने और ज्यादा यहाँ पर अपने कॉम्बिनेशन की है मनी की। अब उसके हिसाब से अगर हम देखें पेंडेमिक आया, लॉकडाउन लगा, अब उनके द्वारा जो लेजर एक्टिविटीज जो उनका एक रहता था कि हाँ जी महीने में कहीं घूमने जाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, अब वो सब चीज़ें नहीं हो पा रही, तो उनकी सेविंग्स वहां पर बढ़ती जा रही हैं। फिर वहीं जो आपका बॉटम हाफ है, जो आपके डेली वेज अर्नर्स हैं, अब उनके लिए खर्चा यहाँ पर और ज़्यादा बढ़ चुका है। क्यों? क्योंकि उस तरीके से सप्लाई यहाँ पर नहीं है पेंडेमिक के दौरान, फूड कमोडिटीज़ की, ठीक है, सरकार द्वारा एफर्ट्स तो लिए जा रहे हैं बट बहुत सारी चीज़ें ब्लैक मार्केट में वहाँ पर बिक रही हैं। उसके अलावा उनकी अर्निंग्स भी वहाँ पर नहीं है, तो जो ऑलरेडी उनकी सेविंग्स थी वो भी यहाँ पर डिप्लीट होती गई है। तो इस तरीके से जो आपका हाई इनकम लेवल के जो ग्रुप थे आप या फिर जो आपके अपर मिडिल क्लास वाले जो ग्रुप्स थे, उससे ऊपर वाले जो ग्रुप्स थे, उनकी सेविंग्स और ज़्यादा यहाँ पर बढ़ी हैं, बट जो आपके लोअर मिडिल क्लास या फिर जो बिल्कुल ही लोअर क्लास के जो ग्रुप्स थे उनकी सेविंग्स यहाँ पर और डिप्लीट हुई हैं। तो इस तरीके से इंपैक्ट पड़ा है हाउस होल्ड्स पर भी, ठीक है जी। अब बात करते हैं सोशल इंपैक्ट्स के बारे में कि डेफिनेटली जो टैक्सेशन पॉलिसीज जो वहां हमने इकोनॉमिक इंपैक्ट्स में बात की है, तो उसकी वजह से जो इस तरीके के जो हम कह सकते हैं जिन पर जिनकी जो डे टू डे बेसिस की जो एक्टिविटीज़ हैं, जो डे टू डे बेसिस पर वहाँ पर पैसा कमा रहे हैं और उस हिसाब से अपनी अपनी जो कमोडिटीज़ को वहाँ पर खरीद रहे हैं, तो जब इस तरीके के इनडायरेक्ट टैक्सेस वहाँ पर बढ़ाए जाएंगे, फ्यूल या आपके फूड प्राइसेस वहाँ पर बढ़ते जाएंगे और इनडायरेक्ट टैक्सेस वहाँ पर बढ़ेंगे, तो डेफिनेटली उसका जो प्रेशर रहेगा वो इन ग्रुप्स पर वहाँ पर बढ़ता जाएगा, ठीक है जी। फिर जो डिस्पोजेबल इनकम्स है फैमिलीज की वो यहाँ पर आपकी गिर जाएंगी क्योंकि इन्फ्लेशन यहाँ पर आ चुकी है economy में। अब डेफिनेटली जो हमने बात की कि जो आपके रिचेस ऑफ द रिचेस हैं उन्होंने ज़्यादा पैसे यहाँ पर कमाए हैं, सेविंग्स उनकी ज़्यादा हुई हैं, तो इन्फ्लेशन को वहाँ पर केटर कर सकते हैं, ठीक है जी। उनके पास सरप्लस वहाँ पर थोड़ा बहुत अपना एक तरीके का उन्होंने प्रोविजंस वहाँ पर इंश्योर किए हैं कि हाँ जी अगर महंगाई बढ़ती है तो हम इस तरीके से अपना खर्चा वहाँ पर मिनिमाइज कर सकते हैं। बट जो आपकी बिल्कुल ही ऐसी पुअर फैमिलीज हैं उनके लिए हाई इन्फ्लेशन का बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, जिसके चलते जो न्यूट्रिशनल लेवल्स हैं, ठीक है जी। अब पहले क्या रहता था कि थोड़ा बहुत सोच लेते, गरीब आदमी सोचते चलो यार अच्छा खाना खाते हैं, बट अब क्या हो गया कि अब उन्हें ऐसा लग रहा है कि जो भी चीज़ सस्ती मिल जाए हम उसको ले लेते हैं ताकि अपना रोजी रोटी यहाँ पर चल सके। तो डेफिनेटली उसके चलते जो न्यूट्रिशनल लेवल्स हैं वो भी यहाँ पर डिक्रीज हुए हैं और उसी के चलते जो आपकी इनइक्वालिटीज हैं वो भी सोसाइटी में यहाँ पर बढ़ती जा रही हैं। साथ के साथ जो बजट कट हमने जो यहाँ पर देखा कि सरकार द्वारा केपेक्स में कैपिटल एक्सपेंडिचर में 30 प्लस परसेंटेज का इंक्रीज यहाँ पर विटनेस किया है, बट वहीं जो आपकी ऐसी सोशल सिक्योरिटी स्कीम थी, फूड सब्सिडी के बारे में ही बात कर लें तो इसमें जो बजट एलोकेशन है 27% से यहाँ पर कम कर दी जा चुकी है, ठीक है जी। मतलब पैसा काट दिया जा चुका है, अब वो पैसा यहाँ पर केपेक्स पे खर्च किया जा रहा है। सरकार चाहती है मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर इंप्रूव करना, हेल्थ केयर यहाँ पर इंप्रूव करना, लॉजिस्टिक सेक्टर को यहाँ पर इंप्रूव करना, ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर को यहाँ पर इंप्रूव करना, बट जो वल्नरेबल सेक्शंस हैं उनके लिए जो पहले मेजर्स लिए जा रहे थे, जो अभी भी उन्हें जरूरत है, जो कि एक तरीके से k shape recovery से हमें पता लग रहा है कि वो सेक्शंस अभी भी यहाँ पर रिवाइव नहीं कर पाए हैं, तो उन्हें अभी भी इस तरीके की सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स की जरूरत है, बट यहाँ पर बजट कट इनमें कर दिया जा चुका है। फिर लॉस ऑफ रेगुलर इनकम के बारे में बात करें तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर अपनी जॉब्स खोई हैं, over more than 50 lakh people अगर हम इस centre for monitoring in economy की रिपोर्ट यहाँ पर देखें, ठीक है जी। अब डेफिनेटली जो कुछ सेक्टर्स हैं जो कि यहाँ पर ग्रो कर रहे हैं वो तो चलो इंप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज वहां पर प्रोवाइड करेंगे, बट उनका अलग ही एक स्किल सेट रहेगा कि हाँ जी हम इस तरीके के लोगों को ही हायर करेंगे।
बट जो आपके ऐसे सेक्टर्स हैं जो कि वहां पर स्लो रिकवरी विटनेस कर रहे हैं, उस तरीके की रिकवरी वहां पर नहीं हो पा रही है, तो डेफिनेटली उस तरीके की नई जॉब्स वो वहां पर ऑफर नहीं कर पाएंगे। तो जो ही ऐसे इन सेक्टर से जो रिलेटेड जो आपके एम्प्लॉयमेंट होल्डर्स थे, अब डेफिनेटली उनके ऊपर हिट पड़ा है, पहले नौकरी जा चुकी है, अब उनके लिए काफी ज्यादा मुश्किल हो गया है नई नौकरी को वहां पर ऑब्टेन करना। और फिर वही जो वाइडनिंग इनइक्वालिटीज के बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे थे कि जो richest twenty percent of the households हैं, कि इस सर्वे के हिसाब से यहाँ पर यह पता लगा है कि इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन 1991 के रिफॉर्म्स के बाद से अगर हम पांच पांच साल का गैप वहां पर देखें तो उस हिसाब से हमें ये देखा कि पिछले पांच सालों में जो यहां पर इनकम के एडिशनल लेवल जो हमने यहां पर विटनेस किए हैं in the richest twenty percent of the households, वो अभी तक के मैक्सिमम हमने यहां पर विटनेस किए हैं। ठीक है जी, तो उससे हमें क्या पता लग रहा है कि जो रिचेस्ट है वो और ज्यादा यहां पर अमीर होता जा रहा है और गरीब बेचारा और ज्यादा यहां पर गरीब होता जा रहा है। तो इस तरीके से इस के शेप रिकवरी के आप इकोनॉमिक और सोशल इंपैक्ट्स को मेंशन करते हुए अपने क्वेश्चन की जो 75% या 80% जो डिमांड है वो अपनी पूरी कर देंगे। फिर लास्ट में बात आती है कंक्लूजन की। अब आपने काफी सारे इश्यूज यहां पर हाईलाइट किए हैं, तो ऑब्जेक्टिव क्या है कि थोड़े बहुत की पॉइंट्स भी, कुछ मेजर्स यहां पर आप प्रोवाइड करते हैं ताकि उन इश्यूज को वहां पर कैसे रिजॉल्व किया जा सकता है। कंक्लूजन में ही आप ये चीज करेंगे। तो के शेप रिकवरी को हम यहां पर पिक्चराइज कर सकते हैं as some bright spots and a number of very dark stains. ठीक है जी, रघुराम राजन द्वारा जी ये स्टेटमेंट यहां पर रखी गई थी। ब्राइट स्पॉट्स आपके कुछ सेक्टर्स हैं और नंबर ऑफ जो आपके डार्क स्टेन्स हैं वो आपके वो सेक्टर्स हैं जो कि यहाँ पर ग्रो नहीं कर पाए। तो डेफिनेटली यहाँ पर सरकार द्वारा इंसेंटिव्स और स्टिमुलस की जरूरत है ताकि एक मल्टीप्लायर इफेक्ट यहाँ पर, मनी मल्टीप्लायर इफेक्ट यहाँ पर हो सके इन द इकोनॉमी, ताकि इन डार्क स्टेन्स को हम यहाँ पर वॉश आउट कर सकें। उसके अलावा inspiring confidence through these long term policy stability, ताकि आप लंबे समय का सोचें, आप इस वर्नरेबल सेक्शंस को पीछे ना छोड़ दें। आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करना चाहते हैं डेफिनेटली कीजिए, बट इन सेक्शंस की भी, इन सेक्शंस को जो क्वेश्चन आपने प्रोवाइड करना है उसकी इंश्योरेंस भी आप वहां पर दीजिए, तभी आप उस तरीके से एक इंक्लूसिव ग्रोथ का जो आपका गोल रहता है सरकार का उसे वहां पर अचीव कर सकते हैं। और जो आपके ऐसे सेक्टर जो कि वहां पर ग्रो नहीं कर पाए तो उनके लिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस तो यहां पर इंप्रूव करना ही पड़ेगा, ताकि ऐसे जो आपके स्मॉल बिजनेस या जो इंडिविजुअल्स हैं वो दोबारा से यहाँ पर राइज कर सकें। बड़ी कंपनीज को अभी बिल्कुल अच्छा काम कर रही हैं, उस तरीके की हेल्प की उन्हें जरूरत नहीं है। यहाँ पर जरूरत है जो बॉटम हाफ इकोनॉमी का, उसके ऊपर सरकार यहाँ पर काम करे। तो ये आपकी बेसिक सी कंक्लूडिंग स्टेटमेंट्स रहेंगी जिसके आधार पर आपका एक पूरा क्वेश्चन यहाँ पर तैयार हो जाएगा। ठीक है जी, शुरुआत की हमने के शेप रिकवरी के बारे में बात करते हुए, उसके बाद आपने मेंशन किया किस तरीके से इकोनॉमिक इंपैक्ट्स हमने यहाँ पर विटनेस किए हैं, सोशल इंपैक्ट्स क्या हैं इस तरीके की रिकवरी के, और लास्ट में कंक्लूजन में दो तीन पॉइंट्स मेंशन करते हुए आप अपने आंसर को यहाँ पर समराइज कर देंगे। और उसी तरीके से जो हमारा यहाँ पर मेंस का क्रैश कोर्स भी चल रहा है, जिसमें आपको सब्जेक्ट वाइज कंटेंट, स्ट्रक्चर और कंटेंट यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है। क्वेश्चन आंसर्स की फॉर्मेट में यहाँ पर मोर देन 300।
प्लस टॉपिक्स यहाँ पर कवर किए जाएंगे, पांच क्वेश्चंस डेली किए जाएंगे। तो ये पूरा जो क्रैश कोर्स है इसकी सभी डिटेल्स आपके सामने है। यदि आपकी कोई भी क्वेरीज रहे तो आप हमें टोल फ्री नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम आपकी हर एक क्वेरी को यहाँ पर रिजॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। फिर वहीं जो हमारे भाई बंधु हैं जो कि 2023 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए हमने यहाँ पर करंट अफेयर का कोर्स भी यहाँ पर लॉन्च किया है, जिसमें डेली बेसिस पर आपके लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं, दोनों ही प्री और मेंस लेवल का एनालिसिस यहाँ पर किया जाता है, जिसके चलते आपको डेली PDF और मंथली कंपाइलेशन भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाती हैं। सभी डिटेल्स आपके सामने हैं, यदि आपकी कोई भी क्वेरीज रहे तो डेफिनेटली आपके सामने तो कॉल हमारा टोल फ्री नंबर है ही। तो ये बेसिक सा आइडिया है कि किस तरीके से आपको economy के क्वेश्चंस को वहां पर अप्रोच करना है। डेफिनेटली कोशिश कीजिए कि एग्जामिनर की जो डिमांड है उस क्वेश्चन में जो रिफ्लेक्ट कर रहा है उसे वहां पर कैच कीजिए और उसी डिमांड के आधार पर अपने आंसर को वहां पर स्ट्रक्चराइज कीजिए। पूरे इस initiative का ऑब्जेक्टिव सिंपल सा यही है कि आपके पास कंटेंट की कमी नहीं है। आपने प्रीलिम्स क्रैक किया, आपको सफिशिएंट नॉलेज है कि आप हर एक टॉपिक के ऊपर वहां पर लिख सकते हैं, बट उस कंटेंट को कैसे वहां पर स्ट्रक्चराइज करना है, कैसे उसका स्ट्रक्चर वहां पर तैयार करना है, कैसे उसे कंक्लूड करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। और इसी के ही चलते वहां पर आप जब आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी कि हाँ जी क्वेश्चन देखते ही आपने डिमांड पकड़ ली, कीवर्ड्स आइडेंटिफाई कर लिए, स्ट्रक्चर आपने तैयार कर लिया, तो within three to four next four to five minutes आप अपना आंसर वहां पर अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। और कंटेंट की बात रही तो हमारी तरफ से पूरी कोशिश रहेगी कि आपको अच्छे से अच्छे पॉइंट्स यहाँ पर प्रोवाइड करके आपका जो कंटेंट है उसे हम और बेहतर यहाँ पर बढ़ा सकें। So that will be all, all the very best and have a good preparation.